Hi friends, welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, हम सभी का कहीं ना कहीं ये सपना रहता है कि एक अच्छी गवर्नमेंट जॉब मिल जाए, अच्छी नौकरी मिल जाए। गवर्नमेंट जॉब हो, सरकारी नौकरी, पक्की नौकरी मिल जाए तो उससे बेहतर कुछ भी नहीं है। और देखो, आप कहीं ना कहीं तैयारी कर रहे हो, अगर आप हमारे साथ जुड़े हो तो PGT या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर, UGC NET commerce, इन सब की तैयारी आप कर रहे हो, तो आपके पास इसके अलावा भी कुछ और अपॉर्चुनिटीज हैं जिनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपके सामने एक हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का अकाउंटेंट का कुछ एग्जामिनेशन है, उसके बारे में मैं आपको ब्रीफली यहाँ पे आज इस सेशन में बताऊंगा। आप देख ही रहे हैं कि आपका जो यूजीसी NET का एग्जामिनेशन है उसको लेकर कितनी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो चुकी है, और हमारे जो असिस्टेंट प्रोफेसर या PGT के पेपर है वो भी रेगुलरली नहीं होते, और होते भी हैं तो कोई बम्पर वैकेंसीज देखने को नहीं मिलती। मैं देखता हूं कि कितने लायक, कितने होनहार स्टूडेंट्स हैं, कितने होनहार एस्पिरेंट्स हमारे साथ जुड़ते हैं, बट सभी अपना सपना कहीं ना कहीं साकार नहीं कर पाते। एक नंबर से, आधे नंबर से भी कई बार अपने गोल को अचीव करने से चूक जाते हैं। तो आप यहाँ पे, आपके अंदर कोई कमी नहीं है। हमारी जो सरकार है उसके पास इतनी नौकरियां नहीं है कि आप यहाँ पे वो नौकरी ले सकें और अपना जो सपना है उसे साकार कर सकें। तो देखो, अगर आपको कोई मिलता जुलता अपॉर्चुनिटी मिलता है तो आप उसे भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगर आप हरियाणा से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी है। हालांकि अगर आप इस अपॉर्चुनिटी के बारे में अभी पहली बार सुन रहे हैं तो शायद आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। ये वाला जो अपॉर्चुनिटी है that is that is CET examination. ये वाला जो आपका एग्जामिनेशन है पहले प्री फेज में होता है, जिन्होंने पहला वाला फेज क्लियर किया होता है वही ये सेकंड फेज का जो आपका स्पेसिफिक होता है जिससे नौकरी मिल जाती है उसके लिए एलिजिबल होते हैं। जैसे आपका एचटेट का पेपर होता है ना, कि एचटेट का पेपर क्लियर कर लिया, उसके बाद जब वैकेंसी आएगी तो उसके बेसिस पे आप अगला वैकेंसी का पेपर देते हो और फिर नौकरी मिलती है। ऐसे ही यहाँ पे भी एक पहले आपको एग्जाम क्लियर करना पड़ता है, अगर वो आपका क्लियर है उसके बाद वैकेंसी निकलेगी, जैसे अभी ये वैकेंसी निकली है, और अगर आप इसे क्लियर कर लेते हो तो फिर आपको यहाँ पे जॉब मिल जाएगी। काफी अच्छा खासा नंबर है यहाँ पे वैकेंसीज का। ऐसा PGT असिस्टेंट प्रोफेसर की तरह कुछ छुटपुट वैकेंसीज यहाँ पे नहीं देखने को मिल रही। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो लगभग 1300 वैकेंसीज हैं, 1296 पोस्ट है, तो काफी अच्छा नंबर है। आपको इसके बारे में जरूर पता होना चाहिए। हो सकता है कि आप अभी इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, बट फ्यूचर में अगर CET का एग्जामिनेशन कंडक्ट होता है दोबारा से तो आप डेफिनेटली अप्लाई करें, क्लियर करें, ताकि ऐसी वैकेंसीज के लिए भी आप एलिजिबल यहाँ पे हो जाए, क्योंकि आपका जो गोल है अल्टीमेटली गवर्नमेंट जॉब का वो कहीं ना कहीं पूरा हो जाए। आप ऐसा ना हो कि आप सालों सालों तक केवल PGT या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी का इंतजार करते ही रह जाएं। तो ये वाला जो प्यारे दोस्तों अभी नोटिफिकेशन आया है, इसमें आपका एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। हालांकि यहाँ पे लिखा गया है कि यहाँ पे आपकी ग्रुप सी पोस्ट की रिक्रूटमेंट की जाएगी। तो ऐसे लोग एलिजिबल होंगे जो CET यहाँ पे क्वालिफाइड है। आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर के बेसिस पे यहाँ पे अप्लाई करना रहता है। तो आपको मैं अगर बताऊं कि कौन-कौन सी पोस्ट है जो यहाँ पे आपको देखने को मिलती हैं, तो काफी अच्छा खासा नंबर है।
देखो D H B V N, तो हमारे अलग-अलग जो हरियाणा सरकार की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एजेंसीज हैं, बॉडीज हैं, वहाँ पे अकाउंटेंट वगैरह की रिक्वायरमेंट रहती है, ऑडिटर की रिक्वायरमेंट रहती है, कुछ अकाउंटिंग क्लर्क की रिक्वायरमेंट रहती है, अकाउंट्स असिस्टेंट की रिक्वायरमेंट रहती है, और सैलरी अच्छी खासी डिसेंट यहाँ पे मिल जाती है। तो वो रिक्वायरमेंट को यहाँ पे पूरा किया जाता है। तो आपकी जो अकाउंटिंग की नॉलेज है वो यहाँ पे पक्का से यूटिलाइज हो जाएगी, सरकारी नौकरी भी आपको मिल सकती है। बट एक चीज है यहाँ पे जो शायद सबके पास ना हो, थोड़ी सी जिसमें दिक्कत हो सकती है, बट उसके बारे में भी आपको बताऊँगा। तो देखो, अगर मैं बात करूँ eligibility criteria, essential educational qualification, तो ज्यादातर में आपको M.Com और बीकॉम ही देखने को मिलेगा। तो अभी अगर आपका M.Com कंप्लीट भी नहीं हुआ, सिर्फ बीकॉम हुआ हुआ है, तो भी काफी सारी पोस्ट ऐसी हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। तो मास्टर्स इन कॉमर्स अगर आपने किया हुआ है, 60% मार्क्स हैं, काफी सब में आपको सिंपली मास्टर्स ऑफ कॉमर्स देखने को मिल रहा है कि कोई मार्क्स की रिक्वायरमेंट भी नहीं है, तो इन पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। बट हाँ, जो मैं आपको बता रहा था कि एक छोटी सी चीज है जिसके लिए आप कई पोस्ट के लिए इनएलिजिबल हो जाएँगे, वो है एक्सपीरियंस। कई पोस्ट में आपको एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो अगर कोई अकाउंटेंट की अच्छी जॉब है, थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली जॉब है, तो थोड़ा सा अकाउंटेंट का एक्सपीरियंस भी वहाँ पे मांगा गया है। तो M.Com किया, बीकॉम किया, फर्स्ट डिवीजन आपके पास है, कुछ एक्सपीरियंस है अगर आपके पास अकाउंटिंग का। जनरली क्या होता है कि अकाउंटेंट वगैरह कई लोग एक्सपीरियंस ले ही लेते हैं, तो वो सब चीजें आपका यहाँ पे बेस बना सकती हैं, आपको एलिजिबल बना सकती हैं इन एग्जामिनेशंस के लिए। तो आप देख सकते हैं कि कितनी सारी वैकेंसीज आपके पास हैं और एलिजिबिलिटी भी आपकी काफी सब उस काफी सब पोस्ट के लिए यहाँ पे बन जाएगी, चाहे एक्सपीरियंस है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी हमारे पास थी और ये वाली जो वैकेंसी है, ये वाली जो अपॉर्चुनिटी है प्यारे दोस्तों, इसका जो एग्जामिनेशन होता है, इसके एग्जामिनेशन के अंदर आपके पास यहाँ पे 100 क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें आपके मेजॉरिटी क्वेश्चंस आते हैं कॉमर्स वाले पार्ट से, और कुछ और क्वेश्चंस भी होते हैं। इसका जो पैटर्न है उसको लेकर भी जानकारी अलग से दे रखी है। तो यहाँ पे तो इतना बता रखा है कि आपके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 100 होंगे और आपकी जो वेटेज रहती है, आई थिंक 70% वेटेज रहती है। मैं भी इस एग्जामिनेशन के बारे में पहले ज्यादा नहीं रिसर्च कर रहा था, अभी ही कुछ दिन पहले इसका नोटिफिकेशन आया तो मेरे पास कुछ स्टूडेंट्स ने शेयर किया, तो मैंने इसे पढ़ा और मुझे लगा सबके साथ शेयर करना चाहिए, सबको पता होना चाहिए कि ऐसी अपॉर्चुनिटी भी फ्यूचर में मिल सकती है, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना है, है ना। हम सदियों सदियों तक बैठे नहीं रह सकते कि कब कोई टीचर की नौकरी निकले, प्रोफेसर की नौकरी निकले और उसी के लिए अप्लाई करेंगे। इसका जो सिलेबस रहता है उसकी तरफ भी आपको लेकर चलता हूं। जो इसका सिलेबस रहता है प्यारे दोस्तों, वो बीकॉम लेवल का सिलेबस रहता है, बीकॉम लेवल का एग्जामिनेशन ये होता है। और हाँ, यहाँ पे आपको पैटर्न दे रखा है, इसमें आपका 20% वेटेज आपका जनरल अवेयरनेस रीजनिंग वाले पार्ट का है, 10% वेटेज आपका कुछ कंप्यूटर वाला है, और मेन 70% वेटेज जो है वो आपका सब्जेक्ट का है। जैसे आपका कॉमर्स है, अकाउंटिंग सब्जेक्ट है, तो उसकी वेटेज 70% रहती है। और इसमें आप देखेंगे कि अगर आप यूजीसी NET की तैयारी कर रहे हैं, PGT, PGT कॉमर्स की तैयारी करी हुई है, तो काफी सारी नॉलेज आपकी यहाँ पे काम आ जाएगी। तो जैसे फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, यहाँ पर आपका इकोनॉमिक्स है, माइक्रो है, मैक्रो है, business management, computer application, business mathematics, marketing का टॉपिक डाला, ई कॉमर्स, हरियाणा का बिजनेस एनवायरनमेंट डाला इन्होंने, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग वही शेयर कैपिटल वगैरह, बिजनेस स्टेटिस्टिक्स डाला हुआ है, बिजनेस लॉज डाला हुआ है, कंपनी लॉ, कंपनी एक्ट का टॉपिक डाला हुआ है, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम डाला हुआ है जी, रूरल मार्केटिंग डाला हुआ है, computerised accounting, entrepreneurship development, accounting standards डाला हुआ है, cost accounting, financial management, GST, goods and services tax, income tax, auditing, supply chain management, Indian economy, stock market के फंडामेंटल्स, मैनेजमेंट अकाउंटिंग, इंश्योरेंस के fundamentals, HRM, business environment, corporate governance, industrial laws, ये इसका सिलेबस है। इसका सिलेबस अगर आप देखेंगे तो इसका स्कोप तो बहुत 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 ज्यादा है, यूजीसी NET से भी ज्यादा लगेगा आपको इसका स्कोप। तो ये जो सिलेबस है हालांकि काफी ज्यादा है, बट ये वाले जो एग्जामिनेशन है इनमें जो क्वेश्चन का लेवल है वो ज्यादातर डायरेक्ट रहता है, ज्यादा घुमा फिरा के या फिर ज्यादा टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलते। तो एक अपॉर्चुनिटी है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए था, और इसका जो सिलेबस वगैरह होता है उस पर भी मैंने आपको नजर जरूर डलवाई ताकि आप ये जान सके कि जो पढ़ाई आप कर रहे हैं वो बेकार नहीं जाती है। ऐसा कभी मत सोचेगा कि अरे पढ़ाई कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, कहीं ये पढ़ाई बेकार ना चली जाए। अगर यूजीसी NET में काम ना आई, PGT में काम ना आई, Asst. Prof की तैयारी में काम ना आई, तो हो सकता है फ्यूचर में कि, ऐसे किसी एग्जामिनेशन में काम आ जाए। तो प्रिपरेशन अपना जारी रखिए, प्रिपरेशन और पढ़ाई जो है वो चलती रहनी चाहिए। और अगर आप इस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, ये वाला एग्जाम अगर आप टारगेट कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि Everstudy Classes हम कुछ करें इस एग्जामिनेशन को लेकर, मे बी कोई Test series या कुछ कोर्स वगैरह अगर आप चाहते हैं तो जरूर बताइएगा, हम इस बारे में सोच सकते हैं, कुछ प्लान कर सकते हैं, तो जरूर बताइएगा कमेंट करके। आज के लिए इस छोटे से सेशन में इतना ही जी, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, कुछ और बातें करेंगे। Till then good bye, take care, all the best.